फ्रेंड्स नमस्कार, आप सभी साथियों को आपके अपने YouTube channel doctor Phalahari Ayurvedic औषधि केंद्र एवं वाटर इलेक्ट्रोथेरेपी सेंटर में आप सभी साथियों का हम स्वागत करते हैं, हम वेलकम करते हैं। फ्रेंड्स आज का जो विषय है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज हम बात करेंगे साथियों बैच फ्लावर की रेस्क्यू रेमेडी doctor Edward Bach ji के द्वारा बनाई गई लगभग फोर्टी प्लस जो रेमेडीज़ हैं, जो फ्लावर रेमेडीज़ हैं, उसको बैच फ्लावर रेमेडी के नाम से जाना जाता है। उन्हीं के नाम से इसका नाम बैच फ्लावर पड़ा है साथियों। तो हम बात करेंगे आज रेस्क्यू रेमेडी के ऊपर, जिसमें से कि टॉप लगभग इनके जो भी फ्लावर्स रेमेडीज़ हैं उससे टॉप फाइव मेडिसिनल फ्लावर्स को निकाल लिया गया है और उससे इस रेमेडी को तैयार किया गया है, जिसका नाम है रेस्क्यू रेमेडी। इसको हम दिखाना चाहते हैं साथियों, ये रेमेडी है, आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा अच्छा इसका रिजल्ट मिला है मेंटल डिसऑर्डर सब चीज़ों के ऊपर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें से कौन-कौन से रेस्क्यू रेमेडी में से कौन-कौन से बैच फ्लावर डाले गए हैं, उसके बाद इनके काम क्या हैं और इसको कैसे यूज करना है, किस सिम्टम्स में यूज करना है, हम बात करेंगे। उसके पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लोगों तक जरूर पहुंचाइए साथियों। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहली जो रेमेडी डली हुई है वो है साथियों चेरी पाल्म। चेरी पाल्म क्या करती है साथियों, ये, ये फ्रेंटिक फियर, यानी अचानक बिल्कुल आपको अचानक डर जाए, अचानक किसी चीज़ का, जैसे अचानक आप सर्फ देख लें, अचानक आप बैठे हुए हैं कुछ चीज़ हो जाए, अचानक कोई चीज़ आपको सुनने को मिल जाए कि आपके हमारे किसी भी के परिचित में किसी की मृत्यु हो गई है, अगर ऐसा सिम्टम्स देखने को मिले तो यह रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है साथियों। इसका नाम है चेरी फॉर्म। अगली रेमेडी है क्लाइमेटिस। इसके बारे में साथियों मैं बताना चाहता हूँ, क्लेमेटिस एक ऐसी रेमेडी है जो कि शेख चिल्ली जैसे सपना कि बिना मतलब को आप सो रहे हैं, हम ये हो गए, हमारा पति हो गए, हमको ये मिल गया वो मिल गया, बिल्कुल ऐसे सपने देखना है जो लगभग संभव नहीं है। और वो इंसान का लक्षण ये होता है कि वो काम नहीं करता, वो सिर्फ सपने देखता है, सोचता है कि ऐसा कुछ होगा तो फिर मेरे पास ये हो जाएगा, फिर मैं ऐसा हो जाऊँगा, फिर मैं ऐसा हो जाऊँगा। अगर ऐसा सिम्टम्स देखने को मिलते हैं फ्रेंड्स तो निश्चित तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट यह रेमेडी है और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। थर्ड नंबर की जो रेमेडी है साथियों वो है इम्पेशेंस। इम्पेशेंस में क्या होता है साथियों को धैर्य नहीं रख सकता, उसको कुछ भी अगर समझ में आ जाएगा या कि सूझ आएगा या कि दिमाग में आ जाएगा तो लगता है कितना जल्दी हो जाए, कितना जल्दी हम इसको कर डालें। अगर ऐसा सिम्टम्स देखने को मिलता है, जो काम सोच विचार करना चाहिए उसको भी लगता है कि मैं तत्काल फिनिश कर दूं, तत्काल मैं इसको कर लूं, अगर ऐसा सिम्टम्स देखने को मिलता है फ्रेंड्स तो ये रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट रहे हैं। अगली रेमेडी है फोर्थ नंबर की रेमेडी है साथियों रॉक रॉस। रॉक रॉस क्या है साथियों, एक ऐसी रेमेडी है साथियों जो कि भयभीत, किसी भी चीज़ का उनको भय बार बार सता रहा हो। जैसे कुछ लोगों को कुत्ते का भय कि यार यहाँ जाएंगे कुत्ते तो नहीं है। कुछ फ्रेंड, फ्रेंड्स आप देखेंगे कुछ ऐसे लोग हैं कि कहीं भी जाएंगे तो कुत्ते से बहुत डरते हैं।
साथियों, एक किसी हमने किंग को सुना था या कि कहीं का राजा था, वो काफ़ी तानाशाह था, लेकिन वो कुत्ते से बहुत डरता था। तो अगर ऐसे सिम्टम्स देखने को मिले, किसी जीव से डरना है, किसी पार्टिकुलर चीज़ से डरना, बार बार उसी से डरते रहना, ये रॉक रोस का लक्षण है फ्रेंड्स। अगला जो लक्षण, अगला जो रेमेडी है साथियों, वो है स्टार ऑफ बेथम बेथलेनम। एक ऐसी रेमेडी है साथियों जो कि लाइफ सेविंग या लाइफ रेस्क्यू के नाम से रेमेडी जानी जाती है। इसका भी लक्षण कुछ ऐसा ही है साथियों कि वो बार बार डरना, बार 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 उसी चीज़ को सोचना और उसी चीज़ को सोच सोच के डरते रहना, अगर ऐसा सिम्टम्स देखने को मिलता है तो यह रेमेडी बहुत अच्छा काम करती है। अब हम आगे बात करेंगे साथियों कि ये पांचों को थर्टी थर्टी की पोटेंसी में लिया गया है, थर्टी सी एच पोटेंसी में लेके समान मात्रा में मिला के इस रेस्क्यू रेमेडी को तैयार किया गया है। अब इसको देना कैसे है, किसको देना है फ्रेंड्स? अचानक अगर कोई अनकॉन्शियस हो गया हो, बेहोश हो गया हो, चक्कर आ गया हो, अचानक उसको इपिलेप्सी यानी मिर्गी के झटके आ रहे हों, तो यह रेमेडी तीन से चार बार उसको पिला दीजिए, बहुत अच्छा काम करेगा साथियों। बस डायरेक्ट टंग में तीन से चार बूंद अगर ले लेंगे तो लगातार पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट के अंदर में कुछ देर तक दिया जाए, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और बहुत अच्छा उनको परिणाम आएगा साथियों। दूसरा चीज़, जैसा कि किसी को किसी भी चीज़ से भय लग रहा हो और बार बार वो सोच रहे हों, रात को उठ उठ के बैठ बैठ रहा हो इंसान, बार बार रो रहा हो और अकेले में बिल्कुल शांत हो गया हो, किसी से मिलना पसंद नहीं करता, अगर ऐसे सिम्टम्स आ रहे हों तो भी उसको आप ये दे सकते हैं। किसी को साथियों, आ, किसी से बहुत ज़्यादा उसका अफेयर चल रहा हो, लव चल रहा हो, उसके बाद अचानक ब्रेकअप होने के बाद जो सिम्टम्स जनरेट होते हैं उसका दिमाग पूरी तरीके से डिसबैलेंस हो जाता है। एक प्रकार का जैसे कि आपके घर में शॉर्ट सर्किट हो जाए, पूरी लाइट का कनेक्शन एक हो जाता है और बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। उसी प्रकार से अगर किसी को भी ऐसा ब्रेकअप हो, उसके ऊपर भी रेस्क्यू रेमेडी बहुत अच्छा काम करने वाली रेमेडी है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है। मेंटल डिसऑर्डर, मेंटल सिम्टम्स में कुछ भी हो इनको आप दे सकते हैं। अगर कोई अलग से भी देना चाहते हो उसको भी दे सकते हैं, ये तो पेटेंटेड बनाई हुई है, लेकिन जो हमने अभी बताया है लगभग बारह से तेरह रेमेडीज के ऊपर दूसरे वीडियो में उसके लिंक दे देंगे, आप देख लीजिएगा। अगर सिर्फ पार्टिकुलर सिम्टम्स मिलते हैं तो आप उसको ही लें, लेकिन अगर बहुत सिम्टम्स या कुछ नहीं समझ में आ रहा है फिर भी मेंटल सिम्टम्स या मेंटल डिसऑर्डर्स हैं, उस कंडीशन में आप इस रेस्क्यू रेमेडी को ले सकते हैं। इसका बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स निश्चित तौर पे ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसको लोगों तक जरूर पहुंचाइए, जिससे किसी नीडी पर्सन को इसका लाभ मिल सके। फ्रेंड्स अनुमति दीजिए, बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए।